श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, महर्षि संतसेवी प्रवचन पीयूष, अपने आप को जानो, इस प्रवचन का दूसरा भाग। कल आपने सुना था, भगवान महावीर और भगवान बुद्ध दोनों समकालीन संत थे। ये वह ध्यान करते थे जिससे आत्म साक्षात्कार होता है। आत्म साक्षात्कार बहुत सी पुस्तकों को पढ़ने या बहुश्रुत होने अथवा लंबा प्रवचन देने से नहीं होता है और न बहुत मेधावी होने से होता है। चेतन आत्मा के द्वारा ही आत्मा का ग्रहण होता है। अब आगे। छांदोग्य उपनिषद में एक कथा आई है। एक बार स्कंद ऋषि के पास जाकर नारद मुनि ने कहा, मुझे आत्मज्ञान बतलाइए। ऋषि ने पूछा, पहले बतलाओ कि तुमने अब तक पढ़ा क्या है? नारद मुनि ने उत्तर दिया, मैंने इतिहास, पुराण रूपी पांचवें वेद सहित ऋग्वेद, प्रवृत्ति, समय वेद, व्याकरण, गणित, तर्कशास्त्र, कालशास्त्र, नीतिशास्त्र, सभी वेदांग, धर्मशास्त्र, भूत विद्या, क्षेत्र विद्या, नक्षत्र विद्या और सर्पदेव जन विद्या प्रवृत्ति सब कुछ पढ़ा है। परंतु जब इससे आत्मज्ञान नहीं हुआ, तब अब तुम्हारे यहां आया हूं। स्कंद ऋषि ने कहा, तूने जो कुछ सीखा है वह तो सारा नाम रूपात्मक है। सच्चा ब्रह्म इस नाम ब्रह्म से बहुत आगे है। संत मत का ज्ञान इसी आत्मलाभ के लिए है। ज्ञान को चार भागों में बांटा गया है: श्रवण ज्ञान, मनन ज्ञान, निधिध्यासन ज्ञान और अनुभव ज्ञान। सबसे पहली बात है श्रवण ज्ञान, अर्थात सुनना। सुनने का मतलब यह नहीं कि एक कान से सुने और दूसरे कान से निकाल दे। सुनने के अनेक अर्थों में मानना और करना भी होता है। हम लोग बातचीत के क्रम में कहते हैं, अरे भाई क्या बतलाऊं, क्या बताऊं, अमुक व्यक्ति को कहते कहते मैं थक गया, लेकिन वह मेरी बात सुनता ही नहीं। तुम ही कुछ कहो, वह तुम्हारी बात सुनेगा। इसका क्या मतलब हुआ? वह बहरा है इसलिए नहीं सुनता है? नहीं, वह सुनता तो है, किंतु उसकी बात नहीं मानता है, उसकी बात पर अमल नहीं करता है। सत्संग में हम लोग वचनों को सुने, अर्थात उसे माने, यानी आचरण में उतारें। गुरुदेव की वाणी में है, श्री सदगुरु की सार शिक्षा याद रखनी चाहिए, अति अटल श्रद्धा प्रेम से गुरु भक्ति करनी चाहिए। सदगुरु की सार शिक्षा को श्रवण कर मनन करें, पश्चात मनन किए हुए का अभ्यास करें। यह है निधिध्यासन ज्ञान। साधना करके, अभ्यास करके अनुभव ज्ञान प्राप्त करें। अनुभव ज्ञान अंतिम ज्ञान होता है, संत मत बतलाता है। आत्म अनुभव सुख सो प्रकाशा, अथवा बिनु निज अनुभव में ही भरम सब प्रभु न पयो हो। इसलिए संत मत की अंत साधना के द्वारा आत्म अनुभव लाभ करो, संत कबीर साहब कहते हैं। अगुवानी तो आया ज्ञान विचार विवेक, पीछे गुरु भी आएंगे सारे साज समेत। सत्संग के द्वारा ज्ञान, विचार और विवेक हम में आना चाहिए। आज देखा जाता है कि कितने व्यक्ति ऐसे हैं जो कि सत्संग करते और करवाते भी हैं, परंतु कौन बड़े हैं और कौन छोटे हैं इतना ज्ञान भी उनमें नहीं है। किनके साथ कैसा व्यवहार हो ये हम यह भी नहीं जानते हैं। तो बहुत सत्संग करके क्या ज्ञान सीखा। जहां शिष्टाचार, सदाचार और शुचाचार नहीं है, वहां ब्रह्म का साक्षात्कार कैसे हो सकता है। ब्रह्म साक्षात्कार तो सुदूर की बात है। ऐसा व्यक्ति तो अध्यात्म पथ पर बाल के नोक के बराबर भी नहीं चल सकता है। भगवान बुद्ध ने कहा था, ध्यान बिना ज्ञान नहीं और ज्ञान बिना ध्यान नहीं। जो ज्ञान और ध्यान दोनों रखते हैं वे निर्वाण के समीप हैं। पहले असत का संग छोड़ें तभी सत का संग होगा। कोई अपनी चोटी जमीन में गाड़ कर रखे और आकाश में चंद्रमा को भी देखना चाहे, यह कैसे संभव है? उसी तरह जिसकी जगदाशक्ति बनी हुई है उसे जगतपति में आसक्ति कैसे होगी? संतों का ज्ञान बतलाता है कि त्याग में कल्याण है। श्री रामकृष्ण परमहंस जी महाराज ने कहा था, गीता पढ़ते हो, गीता का क्या अर्थ होता है? गीता गीता उच्चारण करो, हो जाएगा त्यागी, अर्थात त्यागी बनो। जब तक त्यागी नहीं बनोगे प्रभु को नहीं पा सकते। ज्ञान के बाद है विचार। विचार किसको कहते हैं? को मैं आया कहां से, कित जाना क्या सार, को मम जननी को पिता, या को कहिए विचार। मैं कौन हूं, कहां से आया हूं, कहां जाना है, क्या सार तत्व है। अगर इन विषयों पर हम विचार नहीं करते हैं तो क्या विचार करते हैं। यह शरीर हमारा है, हम शरीर नहीं हैं, हम इस शरीर में रहने वाले हैं। महाभारत में एक प्रसंग आया है कि यक्ष ने युधिष्ठिर से पूछा था, किम आश्चर्यम, अर्थात आश्चर्य क्या है। युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, हम देखते हैं कि प्रतिदिन लोग मर मर कर यम के घर को भर रहे हैं, फिर भी अपने को अमर समझते हैं। यह सबसे बड़ा आश्चर्य है। लेकिन उस आश्चर्य से यह कम आश्चर्य नहीं है कि हम अपनी पत्नी को जानते हैं, पत्नी हमको जानती है, हम अपने पुत्र को जानते हैं, पुत्र हमको जानता है, हम अपने परिवार को जानते हैं, परिवार के लोग हमको जानते हैं, हम अपनी संपत्ति को जानते हैं, कारखाने को जानते हैं, व्यापार को जानते हैं, जमीन को जानते हैं, सारी बातें जानते हैं, किंतु हम कौन हैं यह नहीं जानते हैं। वस्तुतः यह सबसे बड़ा आश्चर्य है। एक योगी हुए पंचानन भट्टाचार्य, उन्होंने कहा, आमी आमी करी बुझीते ना पारे, के आमी आमाते आछे की रतन, कौन शक्ति बले बेराई चले बले, कारे अभावे हाय देह अचेतन। देहे माझे आछे प्राणे री संचार, ताहातेई बलि आमी वा आमार, प्राण गेले चले हावे सावाकार, केबा कर कोथा रोवे धन जन। हम लोग हम हम तो करते हैं, पर इतने दिनों से हम इस शरीर में रहते हैं, कभी अपने से भेंट हुई कि हम कौन हैं, कैसे हैं, कुछ पता नहीं। हम शरीर को पहचानते हैं और शरीर के सुख में ही डूबे रहते हैं। यह शरीर कितने दिनों के लिए है, कोई ठिकाना नहीं, कब तक रहेगा, कब चला जाएगा। वस्तुतः चंद दिनों का यह मेहमान है। पाव पलक की सुधि नहीं, करे काल की साज, काल अचानक मारसी जो तीतर को बाज। जो क्षण भंगुर है उस शरीर के लिए तो दिन रात एक करके हाय सुख हाय सुख कर रहे हैं, लेकिन हम जो स्वयं उसके लिए क्या कर रहे हैं।
हम जो स्वयं हैं उसके लिए क्या कर रहे हैं? हम जिस धन को इकट्ठा कर रहे हैं क्या साथ ले जाएंगे? कहते तो सब कोई हैं कि कोई कुछ साथ नहीं ले जाएंगे, परंतु इस बात को मानते कितने लोग हैं? किसके लिए करते हैं? बेटे पोते के लिए, परिवार के लिए, यही ना। आज आप संपन्न हैं, हो सकता है पूर्व जन्म में आप गरीब परिवार में हो, तो क्या उस पूर्व घर के जो आपके परिवार के नाती पोते हैं उसकी कुछ सहायता करते हैं आप? अथवा अगर पूर्व जन्म की स्थिति आपकी बहुत अच्छी थी, संपन्न थे और आज आप एक गरीब घर में पल रहे हैं, रह रहे हैं, तो क्या पूर्व घर की आपकी अर्जित संपत्ति आज आपकी कुछ सहायता करती है? न तो आप सहायता कर सकते हैं उनका और न पूर्व के संबंधी आपकी सहायता कर सकते हैं। तो धन किसके लिए जमा कर रहे हैं? इसीलिए किसी ने बड़ा अच्छा कहा है, पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्या धन संचय। अगर पुत्र सपूत है तो वह स्वयं अपने लिए धन-अर्जन कर लेगा, उसकी चिंता आपको क्यों है? अगर पुत्र कपूत निकल गया है तो कितना भी धन जमा कर उसे दीजिए, वह विविध व्यसनों में फूंक फाक कर सब समाप्त कर देगा। इसलिए इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए। चिंता इस बात की करनी चाहिए कि संसार से जाएंगे तो साथ क्या लेकर जाएंगे। <clears throat> धनानी भूमो पाश वही गोष्ठी नारी गृह दारिणी सखास मशाने देह देहश्चितायांग परलोक मार्गे धर्मानुगो गच्छति जीव एक है। शास्त्र कहता है शरीर छूटने पर जितने धन हैं सभी धड़ा पर धरे धरे रह जाएंगे, जितने पशु हैं सभी पशुशाला में बंधे रह जाएंगे। नारी बेचारी रोती धोती घर आंगन घूम करके बैठ जाएगी। जितने दोस्त हैं जिनके साथ बैठकर हम हास्य परिहास करते हैं, वे हमारी अर्थी को कंधे पर लेकर राम नाम सत्य है, यही सबका गत है, सुनाते हुए शमशान घाट पहुंचा देंगे। हमारा जो प्रिय शरीर है वह चिता पर जलकर भस्म हो जाएगा, तब साथ क्या जाएगा। धर्मानुगो गच्छति जीव एक है, जीव के साथ उसका किया हुआ शुभाशुभ कर्म जाएगा। इसलिए हमारे जीवन के जो क्षण बचे हुए हैं उन्हें हम सत्संग, सत्कार्य और साधना में लगावें। सत्संग में आकर हम सीखें कि हमें क्या करना चाहिए और तदनुकूल आचरण बनाना चाहिए। समझ सोच बंदे तू मन में, क्या करना क्या करता है, गुण के साथी आप ही बनता, दोष राम पर धरता है। देखी के पर दोष रजमस, कहत गिरी सम सोय रे, दोष अपने मेरु सम है, तिन्ने राखत गोय रे। दूसरे के दोषों को देखते देखते हम अपने को दोषों से भर लेते हैं। यदि हम दूसरों के सद्गुणों को देखें तो हमारे अंदर सद्गुण भर जाएंगे। कितने किंतु होता क्या है, दूसरों के राज सम दोष को हम पहाड़ के समान बनाकर देखते हैं और अपने पहाड़ के समान दोषों को ढक कर रखते हैं, जिससे कोई जानने न पाए। इससे कल्याण नहीं होगा। जो व्यक्ति अपने दोषों को और दूसरे के सद्गुणों को देखता है वही कल्याण का भागी बनता है। दूसरों के सद्गुणों को ग्रहण करें और अपने अवगुणों को दूर करें। जितने अंशों में हम अपने दोषों को निकालेंगे उतने ही अंशों में हमारे अंदर सद्गुण आएंगे। इस प्रवचन का तीसरा अंतिम भाग अगले प्रवचन पाठ में। महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन दिनांक दो तीन दो हजार एक ईस्वी को अखिल भारतीय संतमत सत्संग के नब्बे वार्षिक महाधिवेशन अररिया में प्रातःकालीन सत्संग के शुभ अवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।